अमरनात प्रबुक्तीर सलों में से एक है कौन नहीं जानता बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए देश-विदेश से शद्धालू यहां पर आते हैं अमरनात की यात्रा बेहत कठिन होती है लेकिन इस बार अमरनात यात्रा के लिए भारी बंदोबस्त किये गए हैं एक जुलाई से शुरू होने वाली अमरनात यात्रा 30 अगस 2023 तक पूरे 62 दिनों तक चलेगी शावर पूर्निमा के दिन इसका समापन होगा बाबा बर्फानी की यात्रा से पहले सुरक्षा को लेकर भी प्रशासन ने कड़े इंतिजामात कर दिये हैं इस साल सुरक्षित और सुचारू अमरनात यात्रा के लिए भारी सुरक्षा व्यवस्था की गई है अमरनात यात्रा 2023 के लिए कुछी दिन बचे हैं और इस वर्ष तीर यात्रेयों की संख्या अधिक होने की उमीद है ऐसे में पहलगाम और बालटाल बार्क से अमरनात गुफा की ओर जाने वाले परवाई और पहाडी चोटियों सीमा सुरक्षा बलो द्वारा कवर की जाती हैं और भार्तिय सेना ने भी पवित्र गुफा में आने वाले भक्तों की सुरक्षा के लिए विभेन स्थानों पर अस्थाई चौक्या स्थापित की हैं इसके लावा अभरनात यात्रा में आने वाले सभी रास्तों पर सुरक्षा बलों के जवान मौक ट्रिल कर सुरक्षा विवस्था का जायजा ले रहे हैं डॉक्सक्वार्ड भी इस अभ्यान में महत्वकून भूमी का निभा रही है इससे पहले अमरनात यात्रा में तैयारियों और सुरक्षा को लेकर एक उच्च स्थरिय बैठक ग्रीह सचिफ के निद्रित्व में की गई थी इस बैठक में CRPF, BSF, ITBP के DG और Intelligence प्रमुक शामिल रहे ऐसा माना जा रहा है कि इस पास सुरक्षा बलों के काम बटवारे को लेकर भी कुछ परिवर्तन किया जा सकता है बसलन अमनात गर्ब ग्रीह का काम अब तक CRPF देखता है जो अब ITBP को दिया जा सकता है सुरक्षा की द्रिष्टी से मुख्य स्थानों में भी परिवर्तन किया जा सकता है झाल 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 झाल